दोस्तों, delhi polytechnic की काउंसलिंग शेड्यूल आ चुकी है, यानी कब आपको processing fee पे करनी है, कब चॉइस सबमिशन, कब उसका अलॉटमेंट लेटर आएगा, कब आपको कॉलेज की फ़ी पे करनी है और कब फाइनल Documents Verification होगा, कब spot round होगा, सारी चीज़ें अपडेट हो चुकी है। तो आप वेबसाइट पे विजिट करेंगे तो आपको लिखा आएगा, नजर आएगा टेंटेटिव काउंसलिंग शेड्यूल। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो एक नया PDF open हो जाएगा और जिसमें टेंटेटिव शेड्यूल दिया। और टेंटेटिव का मतलब ये है कि इसमें डेट्स चेंज भी हो सकती है क्योंकि कोरोना का टाइम चल रहा है इस वजह से। तो आप वेबसाइट पर लगातार विजिट करते रहना या चैनल से जुड़े रहोगे तो आपको जो भी अपडेट होगी मैं आपको देता रहूँगा। तो रजिस्ट्रेशन 17 सितंबर को एंड हो चुका है, यानी कि 17 सितंबर तक बच्चों ने फॉर्म फिल कर दिए हैं। अब 28 सितंबर को मेरिट लिस्ट आएगी, 28 सितंबर को मेरिट लिस्ट आएगी जिसमें ये बताया जाएगा कि आपके मार्क्स के अकॉर्डिंग आपको कौन सी रैंक दी गई है। ओके, और अलग अलग मेरिट लिस्ट आएगी, ग्रुप ए का अलग होगा, ग्रुप बी का, ग्रुप सी का, ग्रुप डी का। क्लियर है? तो उस मेरिट लिस्ट के आधार पर आप ये अंदाज़ा लगा पाएंगे कि आपको कौन सी ट्रेड मिल सकती है। और उसके बारे में आपको जब मेरिट लिस्ट आएगी तो उसके बारे में नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा कि कितने रैंक पे कौन सी ट्रेड मिल सकती है और कैसे आपको चॉइस सबमिशन करना है, वो सारी जानकारी मैं आपको अगली वीडियो में दूंगा। बाकी फिर 30 सितंबर से 2 अक्टूबर के बीच में processing fee पे करनी है फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग के लिए। processing fee 717 रुपये पे करना ही पड़ेगा। अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं, यानी पार्टिसिपेट करना चाहते हैं चॉइस सबमिशन में, काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना है, तो आपको ये 717 रुपये पे करना पड़ेगा। ओके, processing fee पे कर देंगे 30 सितंबर से 2 अक्टूबर के बीच में। तो 30 सितंबर से 3 अक्टूबर तक आपको चॉइस सबमिशन का मौका मिलेगा, यानी चॉइस सबमिशन करेंगे आप, जिसमें आपको कॉलेज यानी कौन से पॉलिटेक्निक में एडमिशन लेना है और कौन से ट्रेड लेनी है, तो जो भी आपकी प्रेफरेंस वो फिल करेंगे। मैं आपको एडवाइस दूँ तो आप मैक्सिमम ट्रेड और मैक्सिमम कॉलेज प्रीफर करना, यानी चॉइस सबमिशन में फिल करना जितना ज़्यादा हो सके, क्योंकि किसी न किसी में एडमिशन हो ही जाएगा, नंबर आ जाएगा, और जब नंबर आ जाएगा तो ट्रेड भी बाद में धीरे धीरे अगर सीटें बच जाती हैं तो ट्रेड भी चेंज होने के चांसेस हैं। ठीक है, वो खैर वो आगे जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी, तो वीडियो को एंड तक देखना। 7 अक्टूबर को 4 बजे, 7 अक्टूबर को 4 बजे प्रोविजनल अलॉटमेंट लेटर आ जाएगा फर्स्ट काउंसलिंग का, यानी कि आपको कौन सी ट्रेड मिली और कौन से कॉलेज में मिली या फिर कोई से भी नहीं मिली। ओके, जिनको ट्रेड और कॉलेज मिल जाएगा उनके अलॉटमेंट लेटर पे ये भी लिखा होगा कि आपको कितनी फ़ी पे करनी है। उसी को हम बोलते हैं online payment of part institutional fee, यानी कॉलेज की फ़ी। वो कब से कब तक पे करनी पड़ेगी? 8 अक्टूबर से 9 अक्टूबर के बीच में। 8 अक्टूबर और 9 अक्टूबर, इन 2 दिन का टाइम दिया जाएगा आपको। इसमें आपको कॉलेज की फ़ी पे करनी पड़ेगी, जो आपके अलॉटमेंट लेटर पर लिखा होगा आपको 8,000 पे करनी है, 6,000 पे करनी है, ज़्यादा जो भी पे करनी है वो लिखा होगा। ओके, एवरेज जो अगर मैं बताऊं तो एवरेज जो क्या होता है, जनरली जनरल कैंडिडेट के लिए बात करूँ तो 8,000 रुपये पे करनी होती है गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक की, लेकिन अगर SC ST है तो थोड़ा बहुत डिस्काउंट होता है, और उसके अलावा TFW Kota में भी डिस्काउंट होता है, वहाँ पर भी कंसेशन होता है। लेकिन अगर आपका प्राइवेट पॉलिटेक्निक में आता है तो प्राइवेट पॉलिटेक्निक की फ़ीस कितनी होती है? लगभग 30,000 to 35,000, 30,000 से 35,000 एक साल की। तो आपको स्टार्टिंग में इतना ही पे नहीं करने होते, स्टार्टिंग में आपको 8,000 के आसपास ही पे करने होंगे और बाकी जो बच जाएंगे वो बिल्कुल लास्ट में पे करना पड़ेगा। उसकी डेट भी आपको मैं बताऊँगा अभी, तो वीडियो में बने रहो।
अब 7 अक्टूबर को ये आ चुका है प्रोविजनल लेटर। 8 अक्टूबर से 9 अक्टूबर के बीच में आपको कॉलेज की फ़ी पे करनी है और 8 अक्टूबर से 10 अक्टूबर के बीच में आपको लॉगिन करके फ्रीजिंग या अपग्रेडेशन के ऑप्शन पे भी क्लिक करना पड़ेगा। ये क्या होता है? तो देखो, अगर आपको जो भी ट्रेड मिली, आपने एडमिशन ले लिया, फ़ी पे कर दी, आप संतुष्ट हो कि आपको कॉलेज भी वही चाहिए था और ट्रेड भी वही चाहिए थी, दोनों सेम है, जो आपको चाहिए था वो मिल चुका है, तो आपको कौन सा ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे? फ्रिज पे, यानी आपकी सीट फिक्स हो गई, फ्रिज हो गई, रिजर्व हो गई। लेकिन अगर आपने एडमिशन ले लिया, फ़ी पे कर दी, ओके, लेकिन आप उस सीट से संतुष्ट नहीं हो, यानी कि आप चाहते हो कि नहीं मुझे तो दूसरे काउंसलिंग में भी पार्टिसिपेट करना है, ताकि अगर मुझे कोई और ट्रेड मिल गई तो मैं अपना एडमिशन जो फर्स्ट जिसमें भी आपने लिया है वो चेंज करवा लूँ, तो आप चेंज करवा सकते हो। आप अपग्रेड वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे, ओके, अपग्रेड वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आप सेकंड राउंड की काउंसलिंग में भी पार्टिसिपेट कर सकते हो। क्लियर है? तो सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट करने के लिए आपको दोबारा वो 717 रुपये पे नहीं करने पड़ेंगे, सिर्फ आपको चॉइस सबमिट करना पड़ेगा। फर्स्ट में एडमिशन हो गया, नो प्रॉब्लम, वो सीट रहेगी आपके पास। सेकंड में जो भी सीट मिलेगी, अगर सेकंड में कोई सी सीट मिली, मान लो आपने अपग्रेड पे क्लिक किया हुआ है, फ्रीज पे कर दिया, तब तो आप आगे पार्टिसिपेट कर ही नहीं सकते, लेकिन आपने अपग्रेड पे क्लिक किया हुआ है तो सेकंड राउंड में अगर आपको कोई नई सीट मिल गई, नई ट्रेड मिल गई या नया कॉलेज मिल गया, तब तो आपको फर्स्ट वाली अपने आप बाय डिफ़ॉल्ट कैंसिल हो जाएगी, वो आपको दोबारा नहीं मिल सकती। क्लियर है? लेकिन अगर सेकंड में कोई सी भी ट्रेड नहीं मिली, कोई और ट्रेड या कोई और कॉलेज नहीं मिला, तो आपकी जो फर्स्ट वाली वो सेफ रहेगी, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। क्लियर है? तो डरने वाली कोई बात नहीं है। सेकंड राउंड की जो काउंसलिंग होगी वो 8 अक्टूबर से 9 अक्टूबर के बीच में होगी, जिसमें 8 से 9 अक्टूबर में अगर मान लो किसी बच्चे ने फर्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट ही नहीं किया, फर्स्ट राउंड में 717 रुपये पे नहीं किया और पार्टिसिपेट किया ही नहीं फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग में, तो वो बच्चा भी सेकंड राउंड में 717 रुपये पे करके पार्टिसिपेट कर सकता है। लेकिन जिसने पहले पे कर दिया उसको दोबारा पे करने की ज़रूरत नहीं है। ओके, मेरी बातों को ध्यान से सुनना ताकि आपको कोई डाउट ना रहे। उसके बाद सेकंड राउंड की काउंसलिंग जो उसमें जो चॉइस सबमिशन है वो 8 अक्टूबर से 10 अक्टूबर के बीच में ही होगा। ओके, 8 से 10 अक्टूबर के बीच में ही है। और सेकंड राउंड की जो काउंसलिंग का जो प्रोविजनल अलॉटमेंट लेटर आएगा वो 13 अक्टूबर को आएगा 4 बजे। क्लियर है? अब 13 अक्टूबर को जिन बच्चों को आ जाएगा सेकंड राउंड में, उन बच्चों को फिर 14 से 15 अक्टूबर के बीच में कॉलेज की फ़ी पे करनी पड़ेगी और वो फ़ी अलॉटमेंट लेटर पर लिखी होगी। उसके बाद अगर वो सीट से संतुष्ट है, जो सीट उन्हें मिली, जो ट्रेड मिली जिसमें उन्होंने एडमिशन लिया, तो वो फ्रिज के ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं। और अगर उन्हें थर्ड राउंड में भी पार्टिसिपेट करना है तो वो फिर अपग्रेड के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। ओके, और थर्ड राउंड की काउंसलिंग में भी पार्टिसिपेट कर देंगे। जैसे प्रोसेस फर्स्ट सेकंड में बताया वैसे प्रोसेस सेकंड, थर्ड और फोर्थ में भी चलेगा। यानी अगर कोई बच्चा फर्स्ट और सेकंड में पार्टिसिपेट नहीं करा तो थर्ड राउंड में भी वो पार्टिसिपेट कर सकता है processing fee पे करके। इसलिए लिखा हुआ है फॉर न्यू कैंडिडेट्स ओनली, यानी जिसने पहले और सेकंड में 717 रुपये पे नहीं किए वो थर्ड में पे करके पार्टिसिपेट कर सकता है। वो आपको 14 से 15 अक्टूबर के बीच में करना है और चॉइस सबमिशन 14 से 16 अक्टूबर के बीच में। थर्ड काउंसलिंग का जो अलॉटमेंट लेटर आएगा वो 20 अक्टूबर को आएगा। फिर 21 से 22 अक्टूबर के बीच में कॉलेज की फ़ी पे करनी है और फ्रिज या अपग्रेड का ऑप्शन जो है वो 21 से 23 अक्टूबर के बीच में। तो ये सारा PDF आप डाउनलोड कर लेना और या एक एक डेट को आप ध्यान रखना। डेट अगर चेंज होगी तो उसके अकॉर्डिंग भी ध्यान रखना कि अगर कुछ चेंज होता है तो आप वेबसाइट पर विजिट करते रहो या चैनल से जुड़े रहो तो अपडेट मिलते रहेगी। फोर्थ राउंड की काउंसलिंग में अगर मान लो 3 राउंड में भी किसी ने पार्टिसिपेट नहीं किया, अब वो बच्चा चाहता है कि मैं चौथे राउंड में पार्टिसिपेट कर लूँ, यानी चौथे राउंड में 717 रुपये उसे पहले पे करने पड़ेंगे और वो 21 अक्टूबर से लेके 22 अक्टूबर तक करने पड़ेंगे। क्लियर है। उसके बाद 21 से 23 अक्टूबर तक उसे चॉइस सबमिशन का मौका मिलेगा, यानी वो चॉइस फिल कर सकता है जो भी ट्रेड अवेलेबल होगी, जो भी सीट्स। मान लो कभी कई बार ऐसा होता है कि कोई ट्रेड फर्स्ट राउंड में ही फिल हो गई, यानी कि जैसे मान लो पूसा पॉलिटेक्निक मैकेनिकल की पोस्ट है, पोस्ट क्या बोलो उसे ट्रेड बोलो, मैकेनिकल की ट्रेड है, ओके, और फर्स्ट राउंड में सारी सीटें फिल, यानी कि सीट बची नहीं, ओके, सभी बच्चों ने एडमिशन ले लिया, तो सेकंड राउंड में जब आप काउंसलिंग करोगे, चॉइस सबमिट करोगे, तो वहाँ पे वो चॉइस दिखेगा ही नहीं, ओके, वो चॉइस इनेबल ही नहीं होगा, वो डिसेबल होगा। ऐसा भी होता है। वैसे जनरली ऐसा होता नहीं है, सीट बची रहती है, लास्ट में भी आप पार्टिसिपेट कर सकते हो। ओके, तो फोर्थ राउंड में भी आप पार्टिसिपेट कर सकते हो। फोर्थ राउंड का रिजल्ट कब आएगा? 26 अक्टूबर को आएगा, और कॉलेज की फ़ी जो पे करने की वो 27 से 30 अक्टूबर के बीच में पे करनी पड़ेगी। ओके, और यहीं पे 27 से 30 अक्टूबर के बीच में ही आपको payment of balance, institutional fee, physical document verification and final allotment letter, ये सब यहीं पे आ जाएगा 27 अक्टूबर से 31 अक्टूबर के बीच में। क्लियर है? 27 अक्टूबर से 31 अक्टूबर के बीच में ही सारा हो जाएगा। अब ये बैलेंस फ़ी सिर्फ प्राइवेट कॉलेज वालों को पे करनी पड़ती है। Okay, balance fee private college वाले को। और एक और कॉलेज है जो टूल एंड डाई मेकिंग के लिए है, वजीरपुर डिपो वाला, दिल्ली टूल एंड, इसी तरीके से कुछ नाम है, देख लेना। उसमें क्योंकि उसमें उसकी फ़ीस ज़्यादा है, उसकी लगभग फ़ीस जो है 25,000 रुपये के आसपास पर ईयर है। तो उसमें स्टार्टिंग में मान लो आपको स्टार्टिंग में 8,000 पे करनी पड़ेगी, तो जो बाकी बैलेंस फ़ी होगी वो आपको 27 अक्टूबर से 31 अक्टूबर के बीच में पे करनी पड़ेगी। अगर ये फ़ी पे करेंगे तभी आपका फाइनल अलॉटमेंट लेटर आएगा, यानी आपको कॉलेज में आपका एडमिशन कन्फर्म हो जाएगा। और ये अभी भी कंफर्म नहीं हुआ, एक्चुअल में कंफर्म तो हो चुका है, लेकिन आपका फिजिकल डॉक्यूमेंट Verification भी होना बाकी है। यानी कि जैसे कुछ बच्चों ने अभी ओबीसी सर्टिफिकेट नहीं लगाए हैं, कुछ बच्चों का इनकम सर्टिफिकेट का पंगा है, कुछ के पास डॉक्यूमेंट्स नहीं थे ओरिजिनल, है ना। तो अभी तो उन लोगों ने, अभी तो ऑनलाइन जो भी था हो गया है जैसे भी, बट जब आप कॉलेज में जाएंगे, कॉलेज जो भी आपको अलॉट होगा उस कॉलेज में जाएंगे तो आपको सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स और उसकी फ़ोटोकॉपी भी लेके जानी है, तब आपका फिजिकल डॉक्यूमेंट Verification होगा, उसके बाद सब ओके कर दिया जाएगा, हाँ कि अब आपका एडमिशन कन्फर्म है, ठीक है। बट इतना सारा प्रोसेस होने के बाद भी अगर सीट बच जाती है, और हर बार होता है सीट कुछ ना कुछ तो बचती है, इस बार भी बचेगी, मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ, इस बार भी सीट कुछ ना कुछ बचेगी। हर ट्रेड में ना बचे लेकिन बहुत सारे ट्रेड में सीटें बचती हैं। तो spot round होता है। spot round वो कब होगा? तो वो आफ्टर 31 अक्टूबर 2020, यानी कि नवंबर के स्टार्टिंग में होगा।
ओके, उसके बारे में शेड्यूल वेबसाइट पे आएगा, अभी वो नहीं आया है। बाकी जो भी बच्चे spot round में पार्टिसिपेट करेंगे उनके लिए रिपोर्टिंग जो होगी, यानी उनको जो डायरेक्ट कॉलेज में जाकर उनके लिए कॉलेज बता दिया कि किस कॉलेज में जाना है, पूसा में जाना है या किसी और कॉलेज में जाना है, जहाँ पे भी वो वेबसाइट पे अपडेट आ जाएगा, वहाँ पे जाके अपने डॉक्यूमेंट्स ले जाना होगा और एक डीडी ले जाना होगा, जितने का बताया जाएगा 6000 रुपये के आसपास का, वो मैं आपको आगे बाद में वीडियोज़ में बताऊँगा जैसे इसका अपडेट आएगा तो। और वो लेके जाना होगा और वहाँ पे आपको डायरेक्ट जो भी ट्रेड बची होगी बता दी जाएगी और वेबसाइट पे भी उसका अपडेट आ जाएगा कौन कौन सी ट्रेड में अभी सीटें खाली हैं, और जाके आप अपना डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हो। उसी को बोलता हूँ मैं spot round. और spot round जो अब तक पिछले साल तक जो होता था वो सिर्फ दिल्ली कैंडिडेट्स के लिए होता है, आउटसाइड कैंडिडेट के लिए नहीं होता है। इस साल का भी ऐसा कोई अपडेट नहीं आया है, जैसे ही कोई आएगा मैं बता दूंगा। spot round सिर्फ दिल्ली कैंडिडेट्स के लिए है। ओके, और सीटें बची होती है गवर्नमेंट में भी, जैसे आपको मैकेनिकल, सिविल, इलेक्ट्रिकल में एडमिशन लेना है और आप चाहते हो कि गवर्नमेंट में ना मिले तो प्राइवेट में मिल जाए, तो मैं आपको बता रहा हूँ कि अब लास्ट में spot round तक भी बची होती है। लेकिन spot round में वही बच्चा पार्टिसिपेट कर सकता है जिसने 717 रुपये पे किए होंगे, चाहे किसी भी काउंसलिंग में। यानी आपको किसी ना किसी काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना ज़रूरी है, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड या फोर्थ में। ओके, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ में पार्टिसिपेट किया आपने, 717 पे किए, चॉइस सबमिट किया, लेकिन आपको ट्रेड कोई सी भी नहीं मिली, वो बच्चा एलिजिबल होता है spot round के लिए। ट्रेड नहीं मिली तो वो एलिजिबल है या उसने एडमिशन नहीं लिया है, ओके, बट उसने 717 रुपये पे किए थे, क्लियर है, तो वो spot round में पार्टिसिपेट कर सकता है। बट ट्राई करो कि अगर पहले एडमिशन हो जाए तो ज़्यादा बेस्ट है। ओके, बाकी और कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। बाकी कोई प्रॉब्लम हो, कोई डाउट हो तो कमेंट करना, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को वीडियो शेयर करना ताकि किसी के पास कोई डाउट ना रहे और सभी बच्चों को पता चल सके कि काउंसलिंग शेड्यूल आ चुकी है और बच्चे टाइम पे जो भी पे करना है, processing fee या चॉइस सबमिशन, वो सब कुछ सही से करें। चॉइस सबमिशन के लिए मैं आपको अलग से एक वीडियो बनाऊंगा, आपके लिए बताऊंगा, ठीक है। तो आपसे घबराना मत, जैसे ही इसका ये स्टार्ट होगा प्रोसेस, सारी जानकारी आपको दी जाएगी। तो आप चैनल से जुड़े रहो, वीडियो को लाइक करो, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करो, और कोई भी डाउट हो आप कमेंट कर सकते हो। ग्रुप बना हुआ है पॉलिटेक्निक के लिए, वहाँ पूछ सकते हो, या फिर इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हो, apex coaching center के नाम से आपको इंस्टाग्राम पेज मिल जाएगा, वहाँ पे भी आप पर्सनली पूछ सकते हो। लेकिन हाँ, कमेंट मैसेज करने के बाद थोड़ी देर वेट कर लिया करो, क्योंकि बहुत सारे मैसेज होते हैं या और भी काम होता है, तो मैं जैसे मुझे टाइम मिलता है मैं आपको रिप्लाई ज़रूर दूंगा। ओके, बाकी आपके 60% है, 70% है, 80% है, कोई फिक्र मत करो, टेंशन मत लो, एडमिशन हो जाएगा, ऑलमोस्ट सबका हो जाएगा। ट्रेड की मैं गारंटी नहीं लेता कि सबको मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल मिल ही जाए, क्योंकि सबकी एक लिमिटेड सीट्स हैं और सबका एक रिजर्वेशन क्राइटेरिया भी फिक्स है। जैसे मान लो 60 सीटें हैं पूसा में मैकेनिकल की या सिविल की, तो 60 में से 15% ही तो आउटसाइड कैंडिडेट के लिए है, यानी कि लगभग 9 सीट ही तो है। तो 9 सीट ही आउटसाइड कैंडिडेट के लिए, उसमें भी OBC SC ST है, तो अब सबको तो यानी आपके पास 90% है और 5 बच्चों के 90% और पाँचों बच्चे जनरल कैटेगरी के हैं, वो भी पाँचों आउटसाइड के हैं, तो पाँचों का एडमिशन तो पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि जनरल के लिए भाई 1 से 2 ही सीट होगी, तो कैसे पाँचों का हो जाएगा, ये समझ रहे हो ना आप मेरी बात। तो ये थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। तो बाकी अब इसलिए मैं कह रहा हूँ आपको, चॉइस जब सबमिट करोगे, चॉइस फिल करोगे, तो मैक्सिमम चॉइस फिल करना, जितने ज़्यादा से ज़्यादा कॉलेज हो सके, जितने ज़्यादा ज़्यादा ट्रेड हो सके, नंबर आपका आ जाएगा।
ओके, और आपको ये भी बता दिया कि अगर आपने एडमिशन ले लिया तो आप उसके बाद सेकंड राउंड की काउंसलिंग में भी पार्टिसिपेट कर सकते हो, थर्ड में भी पार्टिसिपेट कर सकते हो, फोर्थ में भी पार्टिसिपेट कर सकते हो। तो अगर किसी में अगर आपका दूसरे मान लो अपने फर्स्ट में किसी में और में एडमिशन ले लिया ट्रेड में, मान लो स्टार्टिंग में आपने मैकेनिकल ले लिया और बाद में आपको सिविल चाहिए, तो आप फर्स्ट राउंड में एडमिशन लेने के बाद भी आप सेकंड राउंड में चॉइस फिल कर सकते हो। बस आप फ्रीज वाले ऑप्शन पे क्लिक मत करना। अगर आपको सेकंड नेक्स्ट राउंड की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना है एडमिशन लेने के बाद भी, तो फ्रीज वाले ऑप्शन पे क्लिक मत करना। ओके, लेकिन अगर ये भी ध्यान रखना, आपने फ्रीज वाले पे क्लिक नहीं किया, नेक्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट कर रहे हो और नेक्स्ट राउंड में जो भी चॉइस फिल करोगे उनमें से अगर आपको कोई सी भी ट्रेड मिल गई तो फर्स्ट राउंड की ट्रेड अपने आप ऑटोमेटिक ही कैंसिल हो जाएगी। क्लियर है? बाकी अब आप सारी चीज़ें तैयार कर लो, डॉक्यूमेंट्स, अपने जो भी कॉलेज की फ़ीस आपकी लगभग लगने वाली लगभग 8,000 रुपये तो आप मान के चलो आपको स्टार्टिंग में पे करनी है, और 750 रुपये के आसपास वो processing fee. बाकी अपने डॉक्यूमेंट्स भी रेडी रखो। क्लासेस जो है वो नवंबर में ही स्टार्ट होंगी, वो भी अभी फाइनल अपडेट नहीं आया, जैसे ही आएगा मैं बता दूंगा आपको। ओके, चलिए ऑल the best, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।